तीन महीने के लिए तू मेरे घर पे और मैं तेरे घर। अगर ये सर्वाइव कर गए ना तो शायद शादी के अगले पचास साल भी सर्वाइव कर लेंगे।
So hello guys, welcome for you our channel AV reaction. दोस्तों फाइनली आज के दिन हो चुका है Rocky aur Rani ki prem kahani का ट्रेलर लॉन्च और आइए देखते हैं ट्रेलर और दोस्तों आपको बताते हैं कि क्या है खास और क्या है बकवास। उसके पहले आपके भाई के चैनल को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म Rocky aur Rani ki prem kahani की, तो आप सभी को बता दें कि इस मूवी के अंदर जो Ranveer Singh है उनका नाम रॉकी रंधावा रखा गया है। और दोस्तों वो बंदा एक इतना मनचला बंदा है जो कि कभी अपना मुंह बंद नहीं रखता, हर टाइम एंजॉय करने की सोचता है और कल के बारे में नहीं सोचता, वो बंदा आज के बारे में सोचता है। पर दोस्तों उसके लिए सबसे खास रहती है उसकी फैमिली जो कि उसके रिलीजन से रिलेटेड रहती है। यानी कि दोस्तों उनकी जो फैमिली रहती है वो कैसी रहती है, धर्म से जुड़ी हुई, पुराने ख्यालों से जुड़ी हुई, वो अपने राजपूताना ख्यालातों को लेके चलने वाली फैमिली है। वहीं पे दोस्तों रानी की बात करें तो वो एक मॉडर्न फैमिली से, ऐसा नहीं पैसे दोनों के ही पास है, बाकी दोस्तों वो मॉडर्न फैमिली से हैं, उनको नॉलेज काफ़ी ज़्यादा है, वो स्टाइलिश तरीके से रहना पसंद करते हैं और दोस्तों उनके जो ख्यालात हैं वो आज के टाइम के हैं। इसका मतलब कि दोस्तों दोनों की फैमिली काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट है। ऐसे में बात करी जाए तो रॉकी रंधावा और वहीं पर रानी मैम दोनों को हो जाता है एक दूसरे से प्यार और दोस्तों इन दोनों के प्यार के अंदर रोड़ा बनने के लिए आ जाती हैं रॉकी रंधावा की दादी। और दोस्तों आगे चल के ये प्यार कैसे स्ट्रगल करता है, कैसे अपने आप को सफल बनाता है और वहीं पे छोटे से क्लिप आपको धर्मेंद्र सर की भी बताई जाती है, जिससे कहना गलत नहीं होगा कि वाकई में अगर इस मूवी का ट्रेलर इतना अच्छा देखने के लिए मिल रहा है तो दोस्तों मूवी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होने वाली है। वहीं पर दोस्तों मानना पड़ेगा कि करण जौहर ने जो डायरेक्शन दी है वो भी काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट देखने के लिए मिल रही है, क्योंकि दोस्तों मूवी के जो सॉन्ग्स है उनको भी काफ़ी अच्छे से डायरेक्ट करा है। वहीं पर दोस्तों मूवी के कॉमेडी पंचेस भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे देखने के लिए मिल रहे हैं और दोस्तों मूवी का जो बैकग्राउंड म्यूजिक है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने के लिए मिल रहा है। यानी कि दोस्तों फिल्म कहीं ना कहीं ऑडियंस को पसंद आ सकती है। तो दोस्तों कुल मिलाकर के ये फिल्म एक family entertaining love story film है जिसको मैं देना चाहूँगा five out of three and half star. तो दोस्तों आपके ओपिनियन क्या है, अगर आपने ट्रेलर देख लिया तो आपको ट्रेलर कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।